दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि फास्टेस्ट तरीके से कैसे Google Tag Manager को इंस्टॉल कर सकते हैं अपनी WordPress website पे। सबसे पहले मैं आपको स्टेप्स बता देता हूँ क्या क्या स्टेप्स होंगी इसमें। सबसे पहले हम टैग मैनेजर का अकाउंट क्रिएट करेंगे, उसके बाद उसमें से हम हेडर को कॉपी करेंगे, फिर WordPress में हम एक प्लगइन इंस्टॉल करेंगे, उस प्लगइन में हम हेडर को पेस्ट करेंगे, फिर हम वापस से बेस कोड कॉपी करेंगे और उस बेस कोड को वापस हम प्लगइन में पेस्ट करेंगे और ये सब होने के बाद हम Google Tag Manager में जाके वापस से उसको टेस्ट करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं टैग मैनेजर अकाउंट क्रिएट करने से। गूगल पे सर्च करेंगे Google Tag Manager, उसके बाद जो है आप अपनी जीमेल आईडी से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद अगर आपके ऑलरेडी अकाउंट है तो वो इस तरीके से यहाँ पे शो होंगे और अगर नहीं हो रहे हैं तो आप यहाँ क्रिएट अकाउंट की बटन दबाएंगे। क्रिएट अकाउंट की बटन दबाने के बाद आप यहाँ पे अकाउंट नेम में अपनी कंपनी का या वेबसाइट का नाम डालेंगे। यूआरएल नहीं, नाम डाल सकते हैं आप, जिससे आपको पता रहे कि कौन से का अकाउंट है ये। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पे ट्यूटोरियल अकाउंट डाल दिया। अब आप यहाँ पे कंट्री सिलेक्ट करेंगे और कंट्री अपनी जो कंट्री है उसे सिलेक्ट करेंगे। हमने इंडिया सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद आता है कंटेनर सेटअप। कंटेनर सेटअप में आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है। अभी मैंने यहाँ सैंपल के तौर पे आपको सिखाने के तौर पे एक्स वाई जेड डॉट कॉम डाल दिया, बाकी आप अपना एक्चुअल यूआरएल डाल सकते हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पे वेब पे सिलेक्ट करेंगे। ये पूछ रहा है कि आपको किस किस प्लेटफॉर्म के लिए इस टैग मैनेजर के कंटेनर का यूज़ करना है। तो फिलहाल हम वेब के लिए कर रहे हैं तो हम इसको वेब पे सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम इसको क्रिएट कर देंगे। फिर उसके बाद ये आपसे बोलेगा टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करो। आप यहाँ नीचे वाले बॉक्स पे टिक करके और ऊपर जाके यहाँ कोने में यस कर देंगे। दोस्तों जैसे ही आपका टैग मैनेजर अकाउंट क्रिएट होगा, सबसे पहले आपके सामने ये बॉक्स आ जाता है जिसके ऊपर दो कोड डले हुए हैं। उसके ऊपर सबसे पहले हेडिंग डली हुई है install Google Tag Manager, ठीक है। इसमें यहाँ ऊपर देख सकते हैं आप, इसको हेड कोड कहते हैं और इसको बॉडी टैग कहते हैं। अब दोस्तों इसको हम ऐसा ही रहने देंगे और हम चलेंगे WordPress एडमिन पैनल के अंदर। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ प्लगइन्स की बटन दबाएंगे, उसके बाद ऐड न्यू प्लगइन वाली बटन दबाएंगे आप। उसके बाद आप यहाँ सर्च में सर्च करेंगे डब्ल्यू पी कोड। सर्च करना है आपको W P code, W P C O D E code. फिर इस वाले प्लगइन डब्ल्यू पी कोड को आप एक्टिव कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ साइड में लिखा हुआ दिखेगा कोड स्निपेट्स। इस कोड स्निपेट्स में जाके आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन मिलेगा हेडर एंड फुटर, इस पे हम क्लिक करेंगे। अब आपको अपने टैग मैनेजर पे वापस आ जाना है। यहाँ ऊपर जो कोड है इसमें साइड में आपकी कॉपी की बटन बनी हुई है, इस कॉपी की बटन को दबाएंगे तो ये वाला कोड जो है पूरा कॉपी हो जाएगा। वापस आप अपनी वेबसाइट में आएंगे और यहाँ हेडर में इसको पेस्ट कर देंगे इस तरीके से। इसके बाद वापस आप अपने टैग मैनेजर में जाएंगे और यहाँ नीचे लिखा हुआ वाला जो कोड है, सेकंड नंबर वाला जो कोड है, इसको आप कॉपी करेंगे और वापस आप अपने वेबसाइट पर जाएंगे और यहाँ बॉडी सेक्शन के अंदर आप यहाँ नीचे इस तरीके से इस कोड को भी पेस्ट कर देंगे। ये दोनों कोड पेस्ट करने के बाद आप यहाँ ऊपर सेव चेंजेस के बटन दबा देंगे और इसके बाद वापस आप अपने टैग मैनेजर के अंदर आ जाएंगे। अब इसको आप क्रॉस करेंगे, बंद कर देंगे इसको।
अब हमने जो कोड डाला उसको हम टेस्ट करेंगे कि हमारा Google tag manager proper fire हो रहा है कि नहीं हमारी वेबसाइट से। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ ऊपर कोने में आके एक प्रीव्यू की बटन दबाना है। अपने टैग मैनेजर के अंदर आके यहाँ आपको ऊपर कोने में प्रीव्यू की बटन मिलेगी, इस प्रीव्यू की बटन को दबाएंगे। अब ये आपसे पूछेगा कि आप अपनी वेबसाइट का यूआरएल यहाँ पे डाल दें। अगर आपका जो टैग मैनेजर आपकी वेबसाइट से कनेक्टेड होगा तो ये कनेक्ट हो जाएगा यूआरएल डालने पर, और अगर नहीं होगा तो ये नॉट कनेक्टेड आपको बताएगा। तो हम यहाँ पे अपना यूआरएल डालते हैं और इसको कनेक्ट करेंगे। जैसे ही आप कनेक्ट के बटन दबाएंगे एक दूसरे विंडो में आपकी वेबसाइट खुल जाएगी और वेबसाइट खुलने के बाद आपको यहाँ नीचे एक बॉक्स दिखेगा जिस पे लिखा होगा टैग असिस्टेंट कनेक्टेड। आप अपने साइड वाले टैब में जाएंगे, आपको वहाँ पे टैग असिस्टेंट का इस तरीके से विंडो ओपन मिलेगा। इसमें आप कंटिन्यू की बटन को दबा दें। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने मेरी एक्चुअल वेबसाइट को खोला है, तो यहाँ पे मेरे ऑलरेडी टैग्स डले हुए हैं और वो सारे फायर हुए हैं, वो यहाँ पे दिख रहा है। अब जैसे कि आप यहाँ ऊपर देख सकते हैं आपका जो टैग मैनेजर है उसका कोड यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा और उस कोड के अंदर ये सारी चीज़ें फायर हो रही हैं। इसका मतलब कि आपका टैग मैनेजर जो है प्रॉपरली कनेक्ट हो गया है। आपको इतने सारे कोड फायर होते हुए नहीं दिखेंगे, लेकिन आपको केवल इतना यहाँ पे ये दिख जाएगा और यहाँ पे टैग्स या वेरिएबल्स या डेटा लेयर्स में कुछ ना कुछ फायर होता हुआ दिखेगा आपको। इसके अलावा दोस्तों इस टैग मैनेजर वीडियो में अगर आपको कोई दिक्कत या कोई और भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें। और अगर आपको फेसबुक एड्स और गूगल एड्स चलाने में कोई दिक्कत या आपको स्केल करने में कोई परेशानी आ रही है तो आप ज़रूर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे यहाँ के एक्सपर्ट्स सुबह शाम यही काम करते हैं।